नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का palmistry gyan चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको हम बताएंगे कि हाथ में तिल का क्या प्रभाव होता है, ये जीवन में अवश्य घटनाएं घटवाता है। तो दोस्तों, इस वीडियो को आप पूरा देखें। इस वीडियो के माध्यम से आपको एक नई और एक रोचक जानकारी मिलने वाली है। और इसके पहले अगर आप लोगों ने इस चैनल को सब्सक्राइब से नहीं किया है तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें और ये विषय अगर आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक अवश्य कर लें। आइए अपने हाथ के तीन मुख्य रेखाओं को देखते हैं। सबसे पहले हमारी ये जीवन रेखा। जीवन रेखा हमारे प्रोग्रेस के बारे में बताती है, हमारे हेल्थ के बारे में बताती है, हमारे प्रॉपर्टी के बारे में बताती है। और इसी प्रकार से हमारी ये मस्तिष्क रेखा, मस्तिष्क रेखा हमारे गहरे विचारों के बारे में बताती है। और इसी प्रकार से हमारी हृदय रेखा, हृदय रेखा हमारे प्रेम संबंधों के बारे में बताती है, हम किसी के साथ कितना नजदीक पहुंचते हैं उसके बारे में बताती है। सबसे पहले हाथ में तिल, तिल का बड़ा रोल होता है। कई लोगों के जीवन में एक घटनाएं अवश्य घटती है। अगर आपके हाथ में किस पर्वत के ऊपर या किस फिंगर के ऊपर ये तिल है तो उसका प्रभाव जीवन में अवश्य देखने को मिल जाता है। तो सबसे पहले हम मरकरी के पार्ट पे, मरकरी के फिंगर के ऊपर देखते हैं। यहाँ पे तिल बनता है, ये तिल। ऐसे लोग इलीगल काम करते हैं, जो सरकार से मान्यता प्राप्त नहीं है ऐसा काम करते हैं, जैसे कि ब्राउन शुगर का काम, कोकीन का काम, मतलब मादक पदार्थों का सेवन जो होता है उससे जुड़े काम करते हैं। इलीगल, सरकार की परमिशन न होने के बावजूद भी ऐसे लोग करते हैं। और इसी प्रकार से हाथ के सन के माउंट के ऊपर और सन के फिंगर के ऊपर, ये सन की दूसरी पोर है, ये पहला पोर है, ये तीसरा और ये चौथा। सन के माउंट के ऊपर जब भी ये तिल होता है तो जीवन में अवश्य आपको एक समय आएगा कि आपको बदनामी की तरफ लेके जाता है। बदनामी ऐसी होगी कि जैसे किसी काम को आपने किया नहीं है, लेकिन ये इल्जाम आपके ऊपर अवश्य लगवाता है, कह लो कि नाम खराब कर देता है। और ये चीजें एक बार नहीं होती है, बार बार ऐसी घटनाएं घट जाती हैं जीवन में। अगर आपके हाथ में यहां पे तिल है, और कई बार मैंने तिल यहां पे देखा है तो ये भी पाया है कि आंख की भी प्रॉब्लम देता है। और आंख के बारे में भी आपके देखें तो आंख के विकारों को बढ़ा देता है। और इसी प्रकार से सन के फिंगर के ऊपर तिल देखें, ये सेकंड पोर हो गया और ये फर्स्ट पोर है और ये शनि के माउंट के ऊपर है। यहां पर मैंने देखा और पाया है ऐसे लोग जीवन में पति और पत्नी के बीच में उत्पन्न क्रिएट करता है, मतलब स्थिति गंभीर कर देता है कि मैरिज लाइफ में प्रॉब्लम को मैंने पाया है और प्रॉब्लम आती हुई है, और ऐसे सेपरेशन करता है। तकरीबन ये सेपरेशन दो साल तक चलता है, छह छह महीने का दौर बनता है और ये तकलीफें तकरीबन एक ही बार आती है, सा, दो साल के लिए आती है। अगर दो साल तक पति और पत्नी सेपरेट रहते हैं, अलग रहते हैं, जैसे पति किसी एक शहर में रहता है तो पत्नी अलग शहर में रहती है, ऐसे ज्यादा देखा गया और पाया गया है। लेकिन दो साल के बाद इसका कोई प्रभाव नहीं होता है, पति पत्नी एक दूसरे के करीब पहुंच जाते हैं। लेकिन दो साल तक चलना बड़ा मुश्किल होता है। कई बार दो साल के अंतराल में भी सेपरेशन होते देखा गया है। और यहाँ सेकंड वाले पोर पे अगर ये तिल बनता है तो कई बार एक्सीडेंट की घटनाएं घटवाता है। और इसी प्रकार से गुरु के माउंट के ऊपर तिल, ये गुरु के माउंट के ऊपर तिल है, आ, फिंगर के ऊपर तिल है, माफ करना। और ये फर्स्ट फिंगर, ये गुरु के माउंट के ऊपर, यहां पर जो तिल है, ऐसे लोग देखें तो घर में जो बूढ़े और बुजुर्ग होते हैं, किसी ना किसी काम को लेके घर में बोलते रहते हैं, किसी ना किसी एक को बोलते रहते हैं, चाहे गलती हो या ना हो। गलती हो गया तो उसका डबल प्रभाव दिखेगा, अगर गलती नहीं है तब भी वो बोलने का काम करते हैं। और ये तिल का स्वभाव, तिल का प्रभाव तब ज्यादा अधिक पाया जाता है जब हाथ में ये काले रंग का हो, और कोई भी प्रकार का हो तो इतनी घटनाएं नहीं देखने को मिलती है। लेकिन अगर आपके हाथ में ऐसा तिल है तो जीवन में आप देखें तो ये चीजें अवश्य घटनाएं घटेगी। तो दोस्तों ये रही आज की हमारी वीडियो। फिर एक नई वीडियो के साथ मिलते हैं। आप सबका पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।